अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अवैस अहमद। आज जिस टॉपिक के ऊपर मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ वो है किस age का bird हमें परचेज़ करना चाहिए। Breeding season 23-24 स्टार्ट होने में सिर्फ एक माह रह गया है, तो न्यू फैंसियर को अब नए नए पेयर की ज़रूरत होगी और ऑब्वियसली वो अब जाएंगे लोगों के पास और bird ख़रीदेंगे। लेकिन bird ख़रीदना कौन सा है? Bird पहले क्लच का bird ख़रीदना है, वो bird जिसकी age 10 माह के करीब पूरी हो गई हो। जो पहले क्लच के Chicks होते हैं वो breeding season के अंदर रेडी टू ब्रीड होते हैं, मतलब उनकी age कंप्लीट हो गई होती है और वो आपको काफ़ी अच्छी ब्रीड देते हैं। 10 माह से छोटा जो bird होगा वो अगर आप उसको बॉक्स लगाते हैं तो वो लेइंग तो दे देता है, लेकिन इनफर्टिलिटी का बहुत ज़्यादा चांस हो जाता है। न्यू फैंसियर के लिए मेरा यही मशवरा है कि कभी इस चीज़ पे ना जाएं कि पहले क्लच का रेट काफ़ी ज़्यादा है, यार मैं सेकंड वाला ले लूँगा, थर्ड वाला क्लच ले लूँगा, फोर्थ वाले का रेट तो काफ़ी ही कम होता है। वो 4 5 10 हज़ार के चक्कर में जो आप बचाना चाहते हैं उसमें आप पूरा एक season ज़ाया कर लेते हैं। अभी रेट कम हो जाएगा, रेट टूट जाएगा, ये रेट कम नीचे आ रहा है, बार्गेनिंग करते हैं काफ़ी ज़्यादा, ना किया करें। पहले क्लच की चीज़ लें, पैसे भरें और चीज़ को लगाएं। आप देखेंगे कि इंशाल्लाह आपको वो पहले ही क्लच में आपके पूरे पैसे दे जाएगा। और अगर इन चक्करों में रहे तो पूरा एक season ज़ाया होता है, एक साल ज़ाया होता है, वो एक साल कभी पूरा नहीं होता बंदे का। सो व्यूअर्स, आज की वीडियो को मैं यहीं पे क्लोज़ करता हूँ कि आपने जो पेयरिंग लेनी है वो आपने फ़र्स्ट क्लच की ही लेनी है, और चाहे महंगी भी मिल रही है लेकिन आपने ले ज़रूर लेनी है क्योंकि उसका फ़ायदा ही फ़ायदा है। इंशाल्लाह अगली वीडियो में मैं आपको मिलूँगा और बताऊँगा कि कौन कौन सी पेयरिंग जो season 23-24 के लिए बेस्ट रहेगी। आपका अपना होस्ट अवैस अहमद, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।